अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं chapter नंबर सिक्स सॉल्यूशन का लास्ट लेक्चर। comparison है प्रॉपर्टीज का सॉल्यूशन, suspension और कोलाइड्स की। फर्स्ट ऑफ ऑल सॉल्यूशन का तो हम पूरा chapter पढ़ चुके हैं, इसके बारे में तो कोई कंफ्यूजन बाकी नहीं होनी चाहिए। फिर भी इसका ओवरव्यू लेते हैं कि जब दो या दो से ज़्यादा चीज़ें होमोजीनियसली मिक्स की जाएं तो वो सॉल्यूशन बनाती हैं। जैसा कि N A C L को जब आप वाटर में ऐड करते हैं, N A C L का वाटर में सॉल्यूशन होता है, क्योंकि N A C L जब वाटर में एडअप किया जाता है तो throughout the mixture, homogeneous mixture का मतलब है through out N A C L की जितनी वाटर के साथ रेशो ऊपर होती है उतनी ही सेंटर में होती है। हर जगह पे N A C L और वाटर की रेशो कांस्टेंट है। सो हम कहेंगे composition is uniform throughout the mixture, so it's homogeneous, और हम होमोजीनियस मिक्सचर को सॉल्यूशन कहते हैं। ये सॉलिड का लिक्विड में हो सकता है, सॉलिड का सॉलिड में हो सकता है, गैसेस का गैसेस में सॉल्यूशन हो सकता है। आप दो या दो से ज़्यादा सब्सटेंसेस को होमोजीनियसली मिक्स कर लें तो आपके पास सॉल्यूशन ऑब्टेन होता है। उसके बाद है colloid. Colloid पे दो चीज़ों को मिक्स करने से ऑब्टेन होता है, बट यहाँ पे ये है कि दिखने में लगता है यूनिफॉर्म मिक्सिंग है, दिखने में यूनिफॉर्म मिक्सिंग लगती है, जैसा कि मिल्क के अंदर आपको फैट्स, कैल्शियम, प्रोटीन, वाटर, ये चीज़ें अलग अलग नज़र नहीं आती हैं। ये चीज़ें आपको ऐसा लगता है जैसे होमोजीनियसली मिक्स अप हुई हुई हैं। दिखने में होमोजीनियस है but actually they are hetero. अब दिखने में चूंकि होमोजीनियस है, दिखने में हमें मिक्सचर लगता है, सो हम इसको कह सकते हैं फॉल्स सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन बट not true. दिखने में ये सॉल्यूशन है बट एक्चुअली ये होमोजीनियस मिक्सचर नहीं होते, that's the reason we call them false solution. M C Q में आप बता सकते हैं कि सॉल्यूशन को हम ट्रू सॉल्यूशन और colloid को फॉल्स सॉल्यूशन कहते हैं। और इनकी एक प्रॉपर्टी है कि जब इनमें से लाइट को पास आउट किया जाता है, जैसा कि आपको नजर आ रहा है कि इस बीकर में वाटर फिलअप हुआ हुआ था, जब आप लाइट पास आउट करते हैं तो ये इस तरह से आपको लाइट स्प्लिट होती हुई नजर आती है। तो ये लाइट स्प्लिट होती हुई नजर आ रही है, सो हम कहेंगे कि जब लाइट हीट करती है तो ये लाइट को स्कैटर करती है। इसको हम बोलते हैं टिंडाल इफेक्ट।
अगर पूछा जाए आपसे कि आपको कैसे पता चलेगा, चूंकि देखने में तो मिल्क भी और ब्राइन में, ब्राइन होता है एन ए सी एल को वाटर में मिक्सअप किया हुआ है, दिखने में तो दोनों ही सोल्यूशन लग रहे हैं, फिर हम कैसे डिस्टिंग्विश कर सकते हैं कि ये सोल्यूशन है और ये colloid है? Tyndall effect. Solution Tyndall effect show नहीं करते, क्यों? क्योंकि पार्टिकल्स का इतना साइज छोटा होता है कि लाइट आराम से पास आउट हो सकती है, जबकि colloid में पार्टिकल्स का साइज थोड़ा सा बड़ा होता है as compare to the size of the solution. So ये जब लाइट इनके साथ कोलाइड करती है तो लाइट को स्कैटर कर देते हैं। This process is known as Tyndall effect. उसके बाद suspension का ओवरव्यू लेते हैं कि ये दिखने में ही हेट्रोजीनियस है। इसकी एग्जांपल आप लेंगे आइब्रोफेन सिरप। आइब्रोफेन के सिरप में क्या होता है कि आपको पार्टिकल्स नजर आते हैं बाकायदा तौर पे, पार्टिकल्स बड़े बड़े होते हैं, होमोजीनियसली मिक्स नहीं होते हैं। सिरप के ऊपर लिखा होता है कि शेक वेल बिफोर यूज, पीने से पहले हमें हिला लेना चाहिए क्योंकि जो पार्टिकल्स बड़े बड़े होते हैं वो पार्टिकल्स सेटल डाउन हो जाते हैं, नीचे बैठ जाते हैं, नीचे पार्टिकल्स बैठ जाते हैं, ऊपर सिर्फ लिक्विड होता है। सो हम कहेंगे कि ये होमोजीनियसली मिक्स अप नहीं है। जब हम इसे हिला लेते हैं तो पार्टिकल्स ऊपर तक भी चले जाते हैं, लेकिन जैसे ही हम उसको थोड़ी देर के लिए अलाउ करते हैं कि सेटल डाउन हो जाए पार्टिकल्स तो वो होमोजीनियस नहीं रहता। एग्जाम्पल है चॉक इन वाटर या पेंट्स और मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। ये भी बिल्कुल आइब्रोफेन के सिरप की तरह होते हैं, पार्टिकल्स फुटकड़ियों की फॉर्म में आपको मूव करते हुए नजर आते हैं। इसके बाद है कंपैरिजन कैरेक्टरिस्टिक्स का।
फर्स्ट प्रॉपर्टी है साइज। सॉल्यूशन में टू टाइप के पार्टिकल्स होती हैं, एक सोल्यूट और दूसरा सॉल्वेंट। बल्कि तीनों में सॉल्यूशन, colloid और suspension सॉल्वेंट और सोल्यूट के मिलने से बनता है। डिफरेंस उनकी होमोजेनिटी का होता है। जस्ट सॉल्यूशन में सोल्यूट के पार्टिकल्स का साइज इतना शॉर्ट होता है कि आप उनको आइडेंटिफाई नहीं कर सकते कि इसमें से कौन से सोल्यूट के पार्टिकल्स हैं और कौन से सॉल्वेंट के पार्टिकल्स हैं। उन्होंने मेंशन किया है कि ten to raise the power minus eight centimetre solute के पार्टिकल का साइज होता है। अगर हम colloid की बात करें तो सॉल्यूशन के जो सोल्यूट पार्टिकल्स हैं उनसे तो ज़्यादा होता है, almost ten to raise the power minus seven centimetre colloid में पार्टिकल्स का साइज होता है, लेकिन फिर भी नेकेड आई से हम इनको डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते कि कौन से सोल्यूट के पार्टिकल्स हैं और कौन से सॉल्वेंट के पार्टिकल्स हैं। Then suspension में suspension thousand times particles greater होते हैं as compare to the solute particle of solution. Ten to raise the power minus five centimetre diameter होता है पार्टिकल्स का suspension में।
उसके बाद है होमोजेनिटी। सॉल्यूशन में पार्टिकल्स होमोजेनियस होते हैं। फॉर एग्जांपल शुगर में शुगर डिसॉल्व की गई है अगर वाटर में तो शुगर पार्टिकल्स होमोजीनियस हैं throughout the mixture. Colloid में होमोजीनियस होते तो नहीं हैं बट नज़र ऐसा आता है कि ये पार्टिकल्स होमोजीनियस है। एग्जाम्पल शैम्पू में अगर आप देखें आपको ऐसा नज़र नहीं आता कि यहाँ पे पार्टिकल्स विजिबल हैं, सोल्यूट कौन सा है और सॉल्वेंट कौन सा है, दिखने में होमोजीनियस ही लगता है but actually they are heterogeneous. Colloid में सेकंड एग्जांपल आप मिल्क की देख लें, वहाँ पे कैल्शियम के पार्टिकल्स, प्रोटीन, फ्लूइड के पार्टिकल्स को डिस्टिंग्विश नहीं किया जा सकता। जबकि suspension में फॉर एग्जांपल आइब्रोफिन का सिरप है तो उसमें आप सोल्यूट के पार्टिकल्स को सॉल्वेंट से डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। हेट्रोजीनियस अपेरेंटली भी वो हेट्रोजीनियस ही होते हैं, मीन पार्टिकल का साइज इतना बड़ा होता है कि वो आपको विजिबल होते हैं और होमोजीनियस भी नहीं होते। अगर थोड़ी देर के लिए आप आइब्रोफिन के सिरप को रख दें तो पार्टिकल सेटल डाउन हो जाते हैं। नेक्स्ट है विजिबिलिटी। सॉल्यूशन में सोल्यूट पार्टिकल्स विजिबल नहीं होते, कोलाइड्स में भी विजिबल नहीं होते हैं, जबकि suspension में पार्टिकल्स विजिबल होते हैं। उसके बाद है passage through the filter paper. अगर आप लेमोनेड को मीन लेमन डिसॉल्व किया गया है वाटर में, फिल्टर पेपर से पास आउट करते हैं तो सोल्यूट के पार्टिकल्स फिल्टर पेपर के ऊपर नहीं रहेंगे, बल्कि वो भी फिल्टर पेपर में से इजीली पास आउट कर जाती हैं। colloid में भी पार्टिकल्स फिल्टर पेपर के अंदर से पास आउट कर सकते हैं, जबकि suspension में पार्टिकल्स के साइज बड़ा होने की वजह से वो फिल्टर पेपर के ऊपर ही रुक जाते हैं। लास्ट प्रॉपर्टी है टिंडाल इफेक्ट। सॉल्यूशन में पार्टिकल का साइज छोटा होता है जिसकी वजह से सारे के सारे लाइट उनके दरमियान में से पास आउट हो जाती है, so scattering of the light नहीं होती है। colloid में पार्टिकल्स का साइज इंटरमीडिएट होता है, सो जब उनके साथ लाइट की बीम कोलाइड करती है तो वो स्कैटर करती है। That phenomena is known as Tyndall effect. Then है suspension में पार्टिकल्स का साइज इतना बड़ा होता है कि अगर लाइट उनके साथ कोलाइड करती है तो वो उसको स्कैटर नहीं करते बल्कि ब्लॉक कर देती हैं। सो हम कहेंगे कि टिंडाल इफेक्ट सिर्फ और सिर्फ colloid की प्रॉपर्टी है, ना ही तो सॉल्यूशन के पार्टिकल्स टिंडाल इफेक्ट शो करते हैं साइज बहुत ज़्यादा छोटा होने की वजह से, पार्टिकल साइज बड़ा होने की वजह से ये भी टिंडाल इफेक्ट नहीं शो करते। If you have any of the question you can ask in comments. Thank you so much and Allah Hafiz.